सीधे सीधे कुछ पंक्तियों से आप सबको जोड़ती हूँ गंगा के तड़ पे खड़ी हूँ मा गंगा की आत्मकथा को चार पंक्तियों में बाचना चाहती हूँ आप सबके बीच में सुनियेगा स्वागत अपना घर द्वार अपना पता छोड़ कर अपना घरद्वार अपना पता छोड़ कर स्वर्ग के वैभवों की छटा छोड़ कर स्वर्ग के वैभवों की छटा छोड़ कर जब भगीरत ने मुझे को पुकारा यहाँ मैं चली आए शिव की जटा छोड़ कर मैं चली आए शिव की जटा छोड़ कर चमन में खिल उठे हैं फूल तुमने मुश्कुराया क्या कहीं तुमने प्रड़े का गीत कोई गुन गुनाया क्या किसी ने प्यार में इतना किसी को वाजमाया क्या बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका पांस साथ मिर्ट में अपना का पार्ट निप्टाने कोशिश करती हूं समर्पन की चार पंक्तियां आपके बीश में रखती हूं अगर कोई पंक्ति आपके मन तक पहुँचे तो आश्रवाद देजेगा सुनिएगा बहुत उल्जा हुआ है मन तुम्हें कैसे बताओं मैं तुम्हारे बिन तो अब दो चार पल भी रह न पाओं मैं अकेला पन तो अपना मैं किसी से बाट लेती हूं अधूरा पन तुम्हारे बिन भला कैसे मिटाओं मैं अधूरा पन इतना गंभीर भी होकर के न सुनिए मैंने कोई ऐसे गंभीर बात नहीं चार पंगतियां और पढ़ती हूं गीत पढ़ने से पहले चार पंगतियां और पढ़ती हूं सुनिएगा जरा रख दो न अपने पाव मेरे दिल के जीने पर प्रड़ के गीत मैं रचलू भोज पत्रों के सीने पर अभी रुकना है दय की वी थिका में फिर चले जाना कोई वादा मेरा लेकर कोई वादा मुझे देकर गीत पढ़ने से पहले चार पंगतियां एक मुकत पढ़ दिजिए रिसियो फकीरों वाले अभी बड़े भाई हैं बहुत आदरनी हैं बहुत अच्छा संचालन भी कर रहे हैं लेकिन उन्होंने अभी कुछ समय पहले कुछ टीपड़ी की उस्टीपड़ी के जबाब में चार पंगतियां पढ़ती हूँ आप सबका अश्रिवाद मिले मुझे और आपकी तालियां उन तक पहुँचें मैं पढ़ती हूँ सुनिएगा बहारों के हसी मौसम में भौरे गुन गुनाते हैं चमन को लूटते हैं गंध फूलों की चुराते हैं दमकते रूप की जब आरती सिंगार करता है वहर्षियों फकीरों के भिसंयम तूट जाते हैं वहर्षियों फकीरों के भिसंयम तूट जाते हैं